कई बार भारी बारिश, आंधी, तूफान या किसी दूसरी प्राकृतिक आपदा के कारण किसानों की फसल खराब हो जाती है। फसल नष्ट होने से किसान कई मुश्किलों से घिर जाता है और आर्थिक रूप से वह टूट जाता है। किसानों की इस समस्या को देखते हुए केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना शुरू की है। इस योजना के तहत किसान बहुत कम पैसे देकर अपनी फसल का बीमा करवा सकता है। बीमित फसल नष्ट होने के बाद बीमा कंपनी उसके नुकसान की भरपाई करते हैं। शुरुआत में सरकार ने बैंकों से लोन लेने वाले किसानों के लिए अपनी फसल का बीमा कराना अनिवार्य कर दिया था, परंतु अब यह किसान की मर्जी पर निर्भर करता है कि वो अपनी फसल का बीमा कराए या नहीं। अधिकतर किसान अपनी फसल का बीमा कराते ही हैं। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना किसानों के बीच काफी लोकप्रिय है। इसके तहत फसल का बीमा कराना काफी आसान है। यदि आपके पास किसान क्रेडिट कार्ड है तो आप आसानी से अपनी फसल का बीमा करवा सकते हैं। अगर आपने कृषि ऋण ले रखा है तो आप उस बैंक से भी फसल का बीमा करवा सकते हैं। खास बात तो ये है कि बीमा कराने के लिए आपको ज्यादा दफ्तर या बैंकों का चक्कर लगाने की भी जरूरत नहीं है। बस बैंक से आपको एक फॉर्म मिलेगा जिसे भरना होगा। चूंकि लेन लोन लेते समय आपने बैंक को जमीन और अन्य कागजात दिए होंगे, इसीलिए आसानी से आपको बीमा हो जाएगा। वहीं जिन किसानों ने लोन नहीं ले रखा है वे भी किसान भी किसी भी बैंक से यह बीमा करवा सकते हैं। किसान बैंक में आधार कार्ड, जमीन से संबंधित कागजात, पटवारी से लिया गया खेत में बोई गई फसल का विवरण और वोटर कार्ड जैसी आईडी ले जाकर फसल बीमा करवा सकते हैं। बता दें कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत किसानों को दो तरह की बीमा क्लेम मिलता है। यदि अधिक बारिश या प्राकृतिक आपदा से आपकी फसल बर्बाद हो जाती है तो आप बीमा का लाभ उठा सकते हैं। साथ ही यदि किसी कारण से फसल बर्बाद हो जाए या औसत से कम फसल हुई हो तो आप बीमा क्लेम कर सकते हैं। औसत आधार पर फसल कम होने पर बीमा कंपनी अपने आप ही किसान के खाते में पैसे डाल देती है। इसके लिए किसानों को कहीं आवेदन नहीं देना पड़ता है, जबकि प्राकृतिक आपदा से फसल नष्ट होने पर किसान को आवेदन करना पड़ता है। साथ ही किसानों को बहत्तर घंटे के भीतर कृषि विभाग को फसल खराब होने की जानकारी देनी पड़ती है। बस इसके लिए एक फॉर्म भरना होता है। खास बात तो ये है कि फॉर्म में पूरी डिटेल्स देनी पड़ती है, जैसे कौन सी फसल थी, फसल क्यों खराब हो गई, कितने क्षेत्र में फसल बोई गई थी। इसके अलावा गांव का नाम और खेत से संबंधित जानकारी देनी पड़ती है। इस फॉर्म के साथ फसल की बीमा पॉलिसी की फोटोकॉपी भी लगानी होती है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंतर्गत वाली सभी फसलों की बीमा राशि अलग अलग है। सबसे अधिक कपास की फसल के लिए छत्तीस हजार दो सौ बयासी रुपये की बीमा राशि मिलती है। वहीं धान के लिए सैंतीस हजार चार सौ चौरासी रुपये की बीमा राशि निर्धारित है। इसी तरह बाजरा की फसल के लिए सत्रह हजार छह सौ उनचालीस, मक्के की फसल के लिए अठारह हजार सात सौ बयालीस रुपये और मूंग की फसल के लिए सोलह हजार चार सौ संतानवे रुपये प्रति एकड़ राशि दी जाती है।
आज की वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में हम आपके लिए सरकारी योजना से जुड़ी अन्य जानकारी लेकर आएंगे। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों एवं परिवार के लोगों के साथ जरूर शेयर करें।